एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो मैं हूँ पायल और आप सबका स्वागत है मेरे किचन में। आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ tindora ki recipe, जिसे आप टिंडली भी कहते हैं, तिंदोरी भी कहते हैं। तो इसकी सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनती है, लेकिन बहुत सारे लोगों को इसकी सब्ज़ी बनानी आती नहीं है। तो चलिए आज मेरी स्टाइल में बनाते हैं टिंडोरी की sabji. बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। टिंडोरी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 250 ग्राम टिंडोरी ले ली है और ये कुछ परवल के शेप की होती है और हर स्टेट में इसके नाम अलग-अलग होते हैं। कुछ नहीं, इसको धोकर आपको इस तरीके से बीच से कट कर लेना है लंबा में। आप गोल भी कट कर सकते हैं और कुछ टिंडोरी बीच में से लाल होगी तो उसे बिल्कुल ना फेंकें, उसे भी यूज़ करें। तो चलिए अब सब्ज़ी की प्रोसेस शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले हम एक मसाला तैयार करेंगे, जिसके लिए एक कढ़ाई में हम रोस्ट करेंगे पीनट्स। आप क्वांटिटी के हिसाब से पीनट्स या ये जो मसाला मैं बना रही हूँ आप मसाला यूज़ करें। यहाँ पर मैंने 2 टेबलस्पून पीनट्स यूज़ किए हैं। तो अब ये देखिए ये अच्छे से भुन गए हैं, तो इसे हम एक मिक्सर जार में निकाल लेंगे। इसी कढ़ाई में हम डाल देंगे सरसों का तेल, साथ में डालेंगे ज़ीरा एक टीस्पून, एक टीस्पून राई और डालेंगे हम सूखी लाल मिर्च। बस तड़का हमारा तैयार है। लास्ट में हम डालेंगे हींग और हल्दी और बस ये जो तिंदोरी हमने काट के रखी थी ये हम डाल देंगे। हींग को छौंक में डालने से कलर बहुत प्यारा आता है। और अब हम इसके अंदर डालेंगे नमक स्वाद अनुसार और इसे हम ढक कर 5 से 7 मिनट के लिए बहुत ही कम आंच पर रखेंगे। मसाले को देख लेते हैं। तो ये जो पीनट है इसका आधा मैंने लिया है सेसमे सीड्स और उतना ही मैंने लिया है कोकोनट डेसिकेटेड, साथ में उतना ही मैंने लिए हैं भुने चने और इसे कोर्सली पीस लिया है, मतलब दरदरा हमें इसे पीस लेना है। इसके अंदर हम डालेंगे सूखे मसाले जैसे कि लाल मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला और लास्ट में हम डालेंगे थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च कलर के लिए। मिर्च का अनुपात आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा रख सकते हैं। तो देखिए 5 से 7 मिनट के बाद जो तिंदोरी है वो बिल्कुल पक गई है और इजीली जो है फोर्क से कट रही है। तो बस ये मसाला हम इसके अंदर डाल देंगे और इसे, इस मसाले को भी हमें अच्छे से भूनना है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, थोड़ा सा मुझे मसाला कम लग रहा है तो मैं ये और डाल दूँगी। और अब मैं इसके अंदर डालूँगी लगभग 2 से 3 टेबल स्पून के करीब पानी, ताकि ये जो मसाला है ये जले नहीं और काफ़ी अच्छे से कुक हो जाए। तो इसे 5 मिनट ढककर पकाना है। 5 मिनट हो चुके हैं, टिंडोरी की sabji बनकर बिल्कुल तैयार है। गर्मा गर्म पूड़ियों के साथ, भात दाल के साथ या फिर पराठों के साथ बहुत ही टेस्टी लगती है। तो एक बार इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करें। तो आशा करती हूँ आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी। अगर रेसिपी ज़रा सी भी अच्छी लगी है, कुछ भी अच्छा लगा हो रेसिपी में, तो please do like, share and subscribe to my channel.
अगली बार आप सबसे फिर मिलूँगी एक नए वीडियो, एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। और हाँ, अगर आप मेरे चैनल पे आज पहली बार आए हैं तो प्लीज़ जाते जाते इसे सब्सक्राइब कर लें।